इसका ये चैप्टर बाय चैप्टर है, ठीक है। चैप्टर कह रहा है लोकतंत्र में सत्ता के साझेदारी। लोकतंत्र क्या होता है? लोगों का तंत्र, डेमोक्रेटिक कंट्री हमारा भारत। तो इसमें कह रहा है कि लोकतंत्र में सत्ता, सत्ता क्या होता है? सरकार को कहते हैं, उसकी साझेदारी, साझेदारी, साझेदारी का क्या मतलब है कि सरकार किसी की चल रही हो, उसमें दो तीन गुट मिलकर के काम करता हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं? लोकतंत्र में सत्ता में साझेदारी। इस चैप्टर के अंतर्गत बहुत सारा सवाल बनता है। पहला सवाल है, भारतीय लोकतंत्र की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? भारत एक लोकतंत्र देश है, तो इसकी सबसे बड़ी खासियत खूबी क्या है? तो एक लाइन में, ये दो नंबर का सवाल है आपका पॉलिटिकल का, तो एक नंबर, एक लाइन में है कि भारतीय लोकतंत्र की सबसे बड़ी विशेषता अनेकता में एकता, अर्थात विभिन्न रंग वेशभूषा वाले समाज में समंजन है। यानी कि यहाँ क्या है, सबसे बड़ी खूबी है कि इस देश में बहुत सारे धर्मों के लोग रहते हैं, सब एक संविधान को मानते हैं, एक कानून को मानते हैं। यहाँ रंग भेष वेशभूषा वाले समाज में असमंजन, यानी कि अलग अलग है। कहीं देखोगे South Africa, sorry South Africa, Maharashtra में कह रहे हैं तो अलग ड्रेस, और पंजाब में चले जाओगे तो अलग पजामा, हरियाणा में चले जाओगे अलग, है ना। लेकिन खान पान वेशभूषा को हम ड्रेस को बोलते हैं, खान पान रहन सहन सब अलग है, लेकिन सब एक ही भारत में रहते हैं ना, तो सबसे बड़ी है कि एकता। दूसरा सवाल है, विविधता में एकता का अर्थ क्या है? कह रहा है विविधता लोकतंत्र का एक स्वाभाविक गुण है। लोकतंत्र में विविधता न हो ये हो ही नहीं सकता, स्वाभाविक गुण है। विविधता में एकता लोकतंत्र व्यवस्था की एक खास विशेषता है। लोकतंत्र देश हो तो वहां विविधता में एकता होना अनिवार्य एक खास खूबी है। इसका उत्कृष्ट उदाहरण बेल्जियम है, यानी इसका जीता जागता एग्जाम्पल जो है वो बेल्जियम में बताया जा रहा है। जब भी भारत की अखंडता खतरे में पड़ जाती है या प्राकृतिक आपदा आती है, यानी भारत की एकता टूटने वाली होती है, या ईश्वर के द्वारा प्राकृतिक आपदा, जैसे अभी रिसेंटली कोरोना वायरस था, ये प्राकृतिक आपदा था, है ना। तो वही कह रहा है, तो सभी जाति एवं धर्म लंबियों के लोग आपसी भेदभाव भूलकर एक साथ मिलकर इस संकट का सामना सभी हिम्मत, बड़ी हिम्मत के साथ करते हैं। अभी हम हिंदू मुसलमान वो फलाना वो ढिमका, लेकिन कोरोना वायरस आया था तो जब खून की जरूरत पड़ रही थी तो कोई धर्म नहीं देख रहा था, ऑक्सीजन की जरूरत पड़ रही थी तब कोई जात नहीं देख रहा था, सिर्फ जान चाह रहा था। ऐसे ही कि कोई भी देश में भारी संकट आ जाए, सभी धर्मों के लोग मिल करके उस संकट का सामना कर लेते हैं। इसे हम विविधता में एकता कहते हैं। यह विविधता में एकता का एक अनोखा आदर्श है, यह सिर्फ हिंदुस्तान में ही है। हिंदुस्तान में ही वो गाना लिखा गया था कि काले गोरे का भेद नहीं, हर दिल से हमारा नाता है, कुछ और नहीं आता हमें, हमें प्यार निभाना आता है।
यहाँ पर काले लोग भी रहते हैं, गोरे लोग भी रहते हैं, सिख, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सारे धर्म के, लेकिन सब एक संविधान को मानते इस देश जैसा संसार में कोई देश नहीं है। तो इसे हम विविधता में एकता वाला, हम है विभिन्न लेकिन एक है। बंधुआ मजदूर का है, बंधुआ मजदूर को जो बंधु मजदूर को बाँध के रख दिया गया हो, इट मीन्स के उसकी जीवन को एक चक्रव्यूह में बंद कर दिया गया हो। जैसे कह रहा है ऋण के बदले अपने श्रम को बंधक बनाने वाला श्रमिक बंधुआ मजदूर कहलाता है। आप हमारे यहाँ काम करते हैं, हमने आपको पांच हजार रुपए किलो, पांच रुपए बच्चा का एडमिशन करा लो, आ, जरा चूरा कूटा लाओ तो जरा मुसरी पिसा लाओ, है ना। और फिर आप हमारे यहाँ आप छोड़ के नहीं जा सकते, आप छोड़ के जाने लगोगे, हम कहेंगे पांच हजार रुपये हमारा दे दो, है ना। तो कह रहा है यही कि ऋण के बदले में काम करना, किसी को कुछ आपने दे दिया, पहले राज दरबार में यही होता था, इसको वो दे दिया, वो दे दिया और काम कर रहा है, उसकी मजदूरी कर्जदाता की इच्छा से निर्धारित होती है। और जो करेगा, हमने आपको कर्ज दिया है, हम आपसे कुछ भी करवा लें, हम मुर्गी चरवा लें आपसे, कुछ भी करवा सकता है, यही बंधुआ मजदूर है, ताकि कर्ज चुकाना असंभव हो। और ऐसा ऐसा काम कराएगा कि वो कर्ज नहीं चुका सकता, चुका हम उसको कर ही नहीं सकते। 1975 में राष्ट्रपति के एक आदेश के द्वारा बंधुआ मजदूर की प्रतिबंध लगा दिया गया। 1975 में भारत के राष्ट्रपति के द्वारा मजदूर पर प्रतिबंध लगाया गया, बंधुआ मजदूर रोक लगाया गया, लेकिन आज भी बिना रोक टोक के जारी है। बंधुआ मजदूर आज भी बिना रोक टोक के जारी है। सब बंधुआ मजदूर जैसे क्या मतलब कि जीवन बंद जाता है, इसका बाप हमारे यहाँ नौकरी किया है तो उसका बेटा भी तो नौकरी पैदा होगा। हालांकि ऐसा नहीं है, अगर उसमें योग्यता है तो राजा भी वो बन सकता है, लेकिन पहले तो वंशानुगत चलता था ना, राजा का बेटा राजा बनेगा, लेकिन आज राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जिसमें टैलेंट है। तो ये था आपका बंधुआ मजदूर। जाति और नस्ल में क्या अंतर है? जाति और नस्ल, अगला सवाल है, कह रहा है जाति और नस्ल समान नहीं है, एक नहीं है। जात अलग चीज है, नस्ल अलग चीज है, क्योंकि जाति का आधार समाज से होता है, जाति का आधार समाज से होता है, फलाने जाति का है, और नस्ल का आधार जीवशास्त्र से होता है, जीने के रंग ढंग से होता है, है ना। यानी एक साइड मान लो कि भैंस चली जा रही है और में एक टू गाय ढुक गई, तो कहेगा कि उस जाति में पता नहीं किस नस्ल की भैंस है उजली, है ना, नस्ल चेंज हो गया, पहले जाति था, तो जाति अलग चीज है, नस्ल अलग चीज है, किंतु नस्ल जाति की तरह ही काफी हद तक समाजशास्त्री और वैधानिक वर्गीकरण है। कहीं ना कहीं जो नस्ल है वो जाति से मेल करता है, लेकिन दोनों में अलग अलग चीजें हैं। यहाँ कह दिया है कि जाति समाज होता है और नस्ल का आधार जीवा शास्त्र है, जीवन जीने का ढंग को नस्ल बोलते हैं। कभी कभी गरियाना देते हैं को पता नहीं कौन नस्ल का हरामी है, बदमाश है, कुत्ता है, ऐसा ना, तो वो वहीं से नस्ल कनेक्ट हो जाता है। अगला सवाल है, संविधान की सर्वोच्च सर्वोच्चता से आप क्या समझते हैं? सर सर्वोच्च यानी सर्व यानी सबसे ऊंचा, ऊपर हो। सवाल समझ जाओगे जवाब आपका हो जाएगा। सवाल क्या रहा है, संविधान की सर्वोच्चता, सर्वसे ऊंचता से आप क्या समझते हैं, क्या है? तो कह रहा है संविधान की सर्वोच्च संघीय शासन व्यवस्था की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता, संविधान के सर्वोच्च संघीय शासन की, यानी यहाँ की सबसे बड़ी है कि हमारे यहाँ संविधान को माना जाता है, हमारे यहाँ कानून को, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट को माना जाता है। इसका आशय यह है कि संविधान लिखित, निश्चित तथा स्पष्ट है। हमारे यहाँ का संविधान लिखित, निश्चित, स्पष्ट है। और भारत का संविधान ही सबसे बड़ा संविधान है। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान तो भारत का संविधान है। संविधान राज्य की सर्वोच्च विधि है। संविधान क्या है? हर राज्य का एक सिस्टम है, विधि है, जिसका उल्लंघन नहीं किया जा सकता। कोई भी व्यक्ति उल्लंघन नहीं कर सकता। चौरा चौरी कांड हुआ था 1922 में, है ना, उसमें क्या कर दिया, थाने में एक आदमी को जला दिया, डायरेक्ट सरकार से पंगा हो गया। यानी उसने अब क्या किया, सरकार का उल्लंघन कर दिया, संविधान का उल्लंघन उस समय में, जो कि अंग्रेजी शासन था बाईस में, लेकिन सरकार से लड़ाई कर लिया, रोकना पड़ा आंदोलन गांधी जी को। केंद्र और इकाइयों के बीच शक्तियों का विभाजन संविधान के द्वारा ही किया जाता है। राज्य सरकार और केंद्र सरकार, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का जो बंटवारा होता है पावर का, वो संविधान के द्वारा ही किया जाता है। राज्य के राज, राजा को यानी मुख्यमंत्री को राज्य भर कुछ करने की अनुमति होती है। केंद्र का राजा जो होता है वो पूरे राज्य का भी राजा होता है, प्रधानमंत्री वो कहीं भी कुछ लगा देगा। तो ये था आपका संविधान की सर्वोच्चता क्या है। संविधान की सर्वोच्चता ये है कि संविधान की सर्वोच्चता हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है। इसका आशय संविधान लिखित हो और स्पष्ट हो, संविधान की हमें बात माननी होगी। राज्य के लिए एक लिखित संविधान को लिख दिया जाता है, केंद्र के लिए अलग सिस्टम होता है। रंग भेद क्या है, अगला सवाल है आपका, रंग में भेद क्या है? तो मनुष्य में गोरे और काले रंग का आधार पर विभेद विभेद करना, है ना। कोई वो कहेगा कि हम गोरे हैं, वो काले हैं, गाना सुने हो ना, गोरे रंग पे ना इतना गुमान कर, गोरा रंग दो दिन में ढल जाएगा। मानव को अपनी उन चीजों पर कभी कार्य नहीं करना चाहिए जिसको आप जो खत्म हो जाने वाला हो। मानव की जवानी क्या है, खत्म हो जाएगा। सुंदरता क्या है, खत्म हो जाएगा। ये ये जो चमड़ा दिखा रहा है प्लेन घुकुच जाएगा बुढ़ापा में, बुढ़वा तो सब होगा। यानी कि मनुष्य में गोरे और काले रंग का के आधार पर विभेद करना, काले रंग वालों को गोरे रंग वाले लोगों की अपेक्षा कई अधिकारियों से वंचित कर देना। गोरा आदमी को सब पसंद करता है, काला जो काम गोरा आदमी को बुलाएगा वो काला आदमी को बोलेगा अनश्रद्धा है, अच्छा नहीं है, पगला है। रंग से कभी नहीं, लोगों के व्यवहार से, कर्म से लोगों को मापना चाहिए, रंग भेदभाव से नहीं। रंग भेद क्या है? तो गोरे लोगों के बनिस्बत काले लोगों को बहुत सारे कार्यों में लोग शामिल नहीं करता है। जिधर अंग्रेजवा था, महात्मा गांधी को काला काला का तो ट्रेन से ठेल दिया था, वो तो ऊपर वाला का शुक्र होगी ट्रेन उस टाइम में धीरे चलती थी, गांधी जी को टेटर उटर निकल जाता। हाँ, वो अस्ते ट्रेन रुकने वाली थी। अगर ऐसा बुलेट ट्रेन आज जैसा होता, मोदी जी चलवा रहे बुलेट ट्रेन, वैसी ट्रेन होती तो सीट टेटर निकल जाता गांधी जी को। <laughs> तो शुक्र था वो। अगला सवाल है, सत्ता का विभाजन क्यों आवश्यक है? देखो, सत्ता जो होती है सरकार को हम कहते हैं, उसका विभाजन बंटवारा बहुत ज़रूरी विभाजन का अर्थ बंटवारा। तो सत्ता का सत्ता का विभाजन क्यों ज़रूरी है? सत्ता का विभाजन इसलिए आवश्यक है क्योंकि इसके, इससे लोकतंत्र में प्रत्येक व्यक्ति को साझेदारी मिलती है। हर व्यक्ति को लोकतंत्र में साझेदारी मिलती है। आज आप बीजेपी में हो, बीजेपी से निकल के आप चले गए आरजेडी में, तो है ना, तो हिस्सा सबको मिलता है, सभी समूह संतुष्टि महसूस करते हैं। जो भी पार्टी है, जो भी समूह है, अपने आप में क्या है, संतुष्ट है। विद्रोह की संभावना कम हो जाती है। जब हम पार्टी को बांट देते हैं ना सत्ता को, तो विद्रोह कम होता है। अब हम कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री भी हम ही रहेंगे, अट्ठाईस राज्य का मुख्यमंत्री भी हम ही बन जाएँगे, संभव है? तब तो सब मिलके हमको मार देगा। तो कहा कि प्रधानमंत्री हम बन गए, यूपी योगी को दे दिया, वो केजरीवाल को दे दिया, उधर बंगाल ममता दीदी को दे दिया, इधर नीतीश लालू को बांट दिया। तो क्या हो गया कि सब अपने अपने काम में खुश है, और सबका काम छीन लोगे तो निशाना बैठा के गोली उली दाग देगा। यही कह रहा है कि सत्ता का विभाजन क्यों आवश्यक है? तो सरकार को अच्छे से चलाने के लिए, समूह को संतुष्टि आराम देने के लिए सत्ता का विभाजन अनिवार्य है। क्लियर सवाल? अगला सवाल कह रहा है जातिवाद की समस्या क्या है? आज हमारे देश में जातिवाद बड़ा चल रहा है। हिंदू सब कहता है जय श्री राम, वो कहता है जय श्री राम जय बजरंग बली तोर दुश्मन की नली, तो ये कहता है या अली तोर दुश्मन की नली। चपा कौन रहा है? ना अली आ रहे हैं ना श्री राम आ रहे हैं, मर तो तुम न रहे हो। यही को हम कहते हैं जातिवाद। हम हिंदू जात के हैं तो हम ब्राह्मण जात के हैं, तेली है, सूड़ी है। ये बड़ा खतरनाक मसला है। जातिवाद भारत की एक मुख्य सामाजिक समस्या बनती जा रही है, माना जा रहा है मुख्य सामाजिक समस्या है। जाति व्यवस्था से ही समाज में ऊंच नीच के भावना पैदा हुई है। जाति से ही ऊंच नीच है। ये कौन है तो भैया ये ब्राह्मण है, ये कौन है तो शूद्र है, ये कौन है तो हरिजन है। ऊंच नीच ईश्वर ने मानव बनाया था। मुसलमानों में भी वही है, कौन है शेख है, कौन है सैयद है, कौन है सुन्नी है, एगो टीटीएस है, टनाटन सुन्नी है। <laughs> मतलब अजीब अजीब चीजें हो जाता है। कर्म के आधार पर विकसित जाति व्यवस्था जन्म के आधार पर गले लगा ली, जिसका समाज बुरा प्रभाव पड़ता है। क्या कह रहा? कर्म के आधार पर विकसित जाति व्यवस्था जन्म के आधार को गले लगा लिया, कर्म को छोड़ दिया, जन्म से गले लगा लिया। यानी जो शेख में हुआ, जो ब्राह्मण में वो बहुत बड़ा हो गया, आज जो हजाम में हुआ दूसरा में वो बेकार हो गया। भीमराव अंबेडकर तो बहुत निचली जाति के थे, ब्राह्मण भी पैर छूता है आज। हर उसके जन्म दिवस पे ब्राह्मण भी भीमराव अंबेडकर को नमन करता है। कर्म से बड़ा होना चाहिए जिसका समाज पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। आज हमारे यहाँ क्या होता है, जो बड़ा होता है, अमीर होता है, लोग उसको क्या करता है, आज आपको इनविटेशन आएगा, अभी नहीं आएगा आपको, आप पैसा में अच्छे हो तो आपको इनविटेशन आएगा। मतलब आप जन्म से दादा राजा थे तो वो पोता राजा होगा, ऐसा नहीं होता। आज जातिवाद केवल सामाजिक समस्या ही नहीं, राजनीतिक समस्या भी बन गई है। आज जातिवाद जो है वो राजनीति के कोई भी पार्टी लड़ती है, हिंदू खड़ा होगा, कहेगा हिंदू भाई के वोट दिए हो, मुसलमान कहेगा कि आप मुसलमान को दीजिए, मस्जिद बचाएँगे, मत बचाओ मस्जिद। वो कहेगा हम मंदिर बना दे वहाँ ला, ना बनाओ मस्जिद मंदिर, कोई फायदा नहीं है। एजुकेशन स्थल की जरूरत है भारत को, मंदिर मस्जिद की कोई जरूरत नहीं है। बहुते मंदिर मस्जिद है, दुतल्ला मस्जिद दुतल्ला मंदिर बनाया जा रहा है, क्योंकि जाति और राजनीतिक दोनों एक दूसरे को प्रभावित करने लगी है। जाति और राजनीतिक दोनों को एक दूसरे को प्रभावित करने लगा है। रजनी कोठरी ने, ये एक व्यक्ति का नाम है, रजनी कोठरी ने इस संबंध में अपना विचार व्यक्त करते हुए सही कहा है कि आज हम जातिवादहीन राजनीति की कल्पना नहीं कर सकते। आज राजनीतिक हो खास के भारत में और जात की बात ना आए, हो ही नहीं सकता। भारत की राजनीतिक बिना जात के नहीं हो सकती। उनका कहना सही है कि राजनीतिक में जनजातीय इतना प्रभाव हो गया है कि बेटी और वोट अपनी जाति को दो का प्रचलन कर दिया। आज दो चीजें कह दिया कि बेटी ब्याह होगे तू ब्राह्मण हो तो ब्राह्मण की बेटी से ब्याह करो, अब वोट ब्राह्मण हो तो ब्राह्मण को दो, ब्याह किसी से भी, शादी ब्याह किसी से भी हो जाना चाहिए, क्योंकि मानव वो भी है, मानव वो भी है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का पोता अभी आया हुआ है जो, वो भी तो कह रहा है कि भाई भेदभाव किस चीज का, क्या इस हाथ को किसी आदमी ने बना दिया है? बनाने वाले ने भेद नहीं किया तो आदमी को भेद करने का अधिकार नहीं है। आज कह रहा है कि बेटी भी उसी को दो, आ, क्या बोलते हैं, वोट भी उसी को दो, अपने धर्म वाले को दो, ऐसा कुछ नहीं है। अपना धर्म वाला गरीब है तो क्या करेंगे, बेटी उसको दे देंगे। मोदी जी ने अभी तो कहा था बेटी बचाओ और बेटी पटाओ, बेटी बढ़ाओ, हाँ स्टेटमेंट है। मोदी जी ने कह दिया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की जगह जुमान फिसल के भाग गया, बेटी पटाओ कह दिया। अब ये मोदी जी का स्टेटमेंट था। तो बेटी बचाओ किसके लिए बचाओ, मतलब जातिवाद सिखाने के लिए? शिक्षा, सर्व शिक्षा अभियान जो चला किसके लिए? शिक्षा का मतलब है भेदभाव खत्म करना, धर्म खत्म खत्म करना, जातवाद को खत्म करना। अभी आप यहाँ पर बैठे हो, हिंदी मुसलमान, हिंदू मुसलमान सब बैठे हो ना, कोई भेदभाव करता है? करेगा तो फिर शिक्षा का मतलब नहीं। जो शिक्षा जो बांट दे लोगों को वो शिक्षा ही नहीं, वो मजहब ही नहीं होता है। ठीक है, अगला सवाल है आपका, परिवारवाद क्या है? परिवारवाद यानी कि परिवारवाद क्या है? बाबर भारत मुगल वंश का संस्थापक, बाबर के बाद अकबर बना, जहीरुद्दीन, ये वो शाहजहां, ये परिवारवाद हो गया। देखो अधिकांश राजनीतिक दल एवं उसके नेता अपने ही परिवार एवं सगे संबंधियों को राजनीतिक दल में लाने के लिए चुनाव के अवसर पर उम्मीदवार बनाते हैं। ज्यादातर पॉलिटिकल पार्टी क्या है, वो क्या करता है कि अपने परिवार के लोगों को नेता बनाएगा। प्रधानमंत्री मरने वाला है तो मरते मरते कहा जाएगा कि ये हमारा लोंडा है, ये बन जाएगा। हाँ वो मान लो, मान लो कि प्रधानमंत्री बना हुआ है, आ वो मर गया तो फिर वो बनाते जाएगा। जैसे कि कांग्रेस में था पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रधानमंत्री बने, वो मरे तो इंदिरा गांधी आई, उनकी बेटी। इंदिरा गांधी के बाद जो था वो उनका बेटा राजीव गांधी बना, राजीव गांधी बने तो सब उम्मीद में था कि राहुल गांधी बन जाएगा, नहीं बने, तो वहाँ तक तो वंशागत आया। अब मोदी जी भी है, मोदी जी सोच रहे हैं अपने बेटा को, लेकिन है ही नहीं है। अब योगी जी हैं, योगी जी के पास भी बेटा नहीं है, दांत काट रहे हैं कि गलती कर गए। तो ये तो जो एक के बाद वंशागत देता रहे वो परिवारवाद कहलाता है। यही राजनीति में परिवार है, परिवारवाद है। तो यही राजनीति में क्या हो गया, परिवारवाद हो गया। हाल ही के दशकों में यह परंपरा बनी है कि जिस पर जनप्रतिनिधि के निधन या इस्तीफे के कारण कोई सीट खाली रह हुई तो किसी परिजन या चुनाव को टिकट दे दिया जाए। ये हाल ही में बना है कि कोई प्रतिनिधि था वो मर गया तो रिसेंटली उसके परिवार वाले को या सगे संबंधियों को टिकट दे दिया जाएगा। टिकट देने का मतलब कभी समझे हो कि जो एमए का ओ का टिकट मिल गया, एमएलए का, एमपी का, कोई टिकट नहीं होता है, ये ऐसी टिकट नाम दे दिया गया। कभी कोई के पास टिकट उकट नहीं होता। टिकट दे देने का मतलब है कि सत्ता में शामिल कर लेना, वो अगला चुनाव वही व्यक्ति लड़ेगा। तो यही था आपका परिवारवाद का क्या मतलब है। परिवारवाद का मतलब है कि एक परिवार का जो नेता था उसके बाद लगातार अपने परिवार के किसी व्यक्ति को या सगे संबंधी को बनाता रहे। हाल ही में ये लागू कर दिया गया है कि जो व्यक्ति बीमार हो या मर गया हो तो वो अपने किसी सगे संबंधियों को दे देता है। ये हम परिवारवाद के नाम से जानते हैं। क्लियर है, इतना समझ में आ गया? देखिए अगला सवाल क्या है, नस्लवाद। नस्ल बुझते अभी जस्ट रिसेंटली पढ़े, नस्लवाद क्या है तो ध्यान रखना, जब किसी देश में नागरिकों के बीच नस्लों के आधार पर भेदभाव हो उसे नस्लवाद कहते हैं। नस्लों के भेद मतलब नस्लों के नागरिकों में नस्लों के बीच या उस मुद्दे पर भेदभाव समझा जाए तो उसे हम नस्लवाद कहते हैं। जैसे दक्षिण अफ्रीका में श्वेत और श्वेत के बीच, श्वेत माने उजला खूबसूरत, गोरे और काले के बीच जो भेदभाव होता है ना उसी को हम नस्लवाद कहते हैं। दक्षिण अफ्रीका में ऐसा होता है। वहां का पोलार्ड कहाँ का है, क्रिस गेल कहाँ का है, सब काला काला। अच्छा एक बात यहां पर ये समझ में आता है कि यदि क्रीम लगाने से आदमी गोरा होता तो क्रिस गेल के पास पैसा ना है, लगाता कि ना लगाता? क्रिस गेल लगाता ना, तो क्रीम उरीम झूठ की चीजें हैं, क्रिस गेल हो गया होता गोरा, लेकिन ये नहीं है। ठीक है, अगला सवाल आपका कह रहा है लैंगिक विभेद का क्या समझ, अभी पढ़ा है। लैंगिक का मतलब होता है लिंगिक, लिंग, मेल फीमेल, स्त्रीलिंग पुल्लिंग के बीच जो स्त्री पुरुष के बाद भेदभाव। कह रहा है लिंग के आधार पर समाज दो वर्गों में बांटा गया है। लिंग के आधार पर दो वर्गों में बांट दिया गया, महिला एवं पुरुष, अलग अलग विभक्त कर दिया गया है। ये महिलाएं हैं, ये पुरुष है। जैविक दृष्टिकोण से तो दोनों में असमानता स्वाभाविक है, जीवन यापन में दोनों में असमानता स्वाभाविक है, दोनों का जीवन यापन अलग अलग ढंग से होगा, परंतु दोनों के बीच सामाजिक विभेद भी बने रहते हैं। समाज में भी दोनों में क्या कर दिया गया, भेद कर दिया गया, अंतर कर दिया गया है। लिंग के आधार पर पुरुष और स्त्रियों में भेद करना, लिंग के आधार पर भेद कर दिया गया। स्त्रियों को पुरुष की तुलना में दोयम दर्जे का मर्द हो गया पहले दर्जे का, स्त्री दूसरे दर्जे की, है ना। और हीन समझने की भावना लैंगिक समानता है। स्त्रियों को पुरुषों के बनिस्बत हीन समझना, नीचा समझना ही लैंगिक अवस्था कहलाता है। लड़कियों को लड़कों की तुलना में कम महत्व दिया जाना, लड़कियों को लड़कों की तुलना में कम महत्व दिया जाना। अगर आठ बजे रात में कोई लड़का कहेगा हम जरा आ रहे हैं, दोस्त की शादी है, तो दौड़ के चले जाओ। और कोई लड़की कहेगी कि आठ बजे रात में, इतनी रात में कहाँ जाओगी, कौन दोस्त का शादी है, दिन जमाना ठीक नहीं, तो दिन जमाना खाने लड़की के लिए खराब है, लड़का के लिए ना खराब है। जब लड़का शरीफ हो जाएगा तो लड़की को कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा, है ना। इसी अंतर को कहते हैं शिक्षा, खान पान, पालन पोषण में अंतर करना। आज हमारे यहाँ क्या हो गया, लड़कियों को शिक्षा पूरी नहीं दे, बेटी लड़की है पढ़ के क्या करेगी, चूल्हे में मुंह घुसाएगी, ये मतलब चूल्हे फूक फाक करेगी। खान पान, खाने पीने में भी लड़कियों को भेदभाव, लड़की हो घर पे रह के कुछ भी खा लो। उसके बाद कह रहा है पालन पोषण, पालन पोषण में भी लड़कों का पालन पोषण अच्छे ढंग से, बेटा लड़का है ये करेगा। लड़कियों में अंतर किया जाता है, लड़की को घर की चार दीवारी में कैद रखना, लड़कियों को क्या कर दिया जाता है, चार दीवारी में घर में कैद कर दिया जाता है। कहा जाता है कि बेटी पढ़ाई धन है, माँ के यहाँ रहेगी तो कहा जाएगा कि लड़की पढ़ाई धन है बेटी। आज जब बेटी ब्याह करके कहीं जाती है तो कहती है पढ़ाई घर से आई है, मतलब लड़की का कोई घर ही नहीं है, न यहाँ न वहां। ये भेदभाव है। गृह गृहस्थी चलाना यानी घर का जितना काम होगा लड़की ही करेगी। स्त्रियों पर पुरुषों का नियंत्रण आदि लैंगिक असमानता का उदाहरण है। स्त्रियों पर पुरुषों का नियंत्रण, आज पुरुष क्या हो गया, स्त्रियों पर अधिकार जमाता है। किसी स्त्री को अगर कहीं जाना हो तो बिना पुरुष की अनुमति के बगैर वो नहीं जा सकती। अब मान लो चली भी गई तो चल के पहले जाने से पहले फोन लगाएगी, न लगा तो चली गई, आए तो रास्ते में आते फोन लगाएगी और वो कहेगी कि जरा हम चले गए थे, नानी बीमार थी, काहे गई थी नानी की यहाँ, बताई काहे नहीं हमको, तो फोन लगा दे रहे सबके लिए टावर है, तुम्हारे लिए टावर ही नहीं है। मतलब पूरा का पूरा हमारे समाज में पुरुषों ने स्त्रियों को कैप्चर कर दिया है। इसको हम कह सकते हैं बंधुआ मजदूर, स्त्रियों को बंधुआ मजदूर बना दिया गया। स्त्री के मर्जी के खिलाफ हर काम को किया जाता है स्त्रियों के जीवन को। तो लैंगिक भेदभाव मतलब कि लिंग के आधार पर पुरुष में और स्त्रियों में भेदभाव करना। लड़का था पहले, अब तो लड़कियों हेलीकॉप्टर चलाती है, कहाँ अंतर है? लड़का स्कूटर चलाता था बुलेट, लड़की बुलेट चलाती है, तो कोई भेदभाव नहीं है। तो इस तरीके से भेदभाव हमें किसी के बीच नहीं, इसी को हम लैंगिक भेदभाव कहते हैं। अगला सवाल है सामाजिक विभाजन से आप क्या समझते हैं? विभाजन, समाज को बांट देना, विभाजन का मतलब बांट देना। विविध विविधता विकासशील समाजों की विशेषता विशेषता है। विविधता जो है विकासशील तरक्की करने वाले देशों की खूबी है। एक देश या एक क्षेत्र में निवास करने वाले जाति, धर्म, भाषा, संप्रदाय को लोगों के बीच जो विभिन्नताएं होती है वे सामाजिक विभेद कहलाती है। एक देश में एक जाति, एक धर्म के लोगों के बीच जो विभिन्नताएं होती है उसी को हम सामाजिक विभेद कहते हैं।
परंतु धन, रंग, क्षेत्र का विभेद सामाजिक विभाजन का रूप ले लेता है। लेकिन क्या हो जाता है यहाँ पर? धन, रंग और क्षेत्र विभेदक सामाजिक का जो है वो पूर्ण रूप से विभाजन रूप ले लेता है। भारत में स्वर्ण और दलित, छोटी जाति का दलित, गोरे, काले, गरीब, अमीर की विभेद सामाजिक विभेद है। ये क्या है? सामाजिक विभेद है। आज हमारे यहाँ आप कितना अच्छा काम कर लो, आप, आप मतलब कि काले हो तो आपका वैल्यू नहीं देगा। मतलब समाज को पता नहीं गोड़ा चमड़ा को लेके ओढ़ेगा कि क्या करेगा, समाज से बाहर है। सामाजिक विभेद को मिटाकर ही सामाजिक विभाजन रोका जा सकता है। तो सामाजिक विभाजन, समाजों का बंटवारा अगर सबसे पहले रोकना है तो एक काले गोरे का अंतर खत्म करो, अमीर गरीब का अंतर खत्म करो, लंबा नाटा का अंतर खत्म करो, है ना। ये सब चीजें जो होती है मानव को, ये शिक्षा का कोई मतलब ही नहीं है हमारे समाज में। शिक्षित होते हैं इन चीजों को खत्म करने के, लेकिन आज सबसे बड़ा शिक्षित लोग ही इन सब चीजों को करता है। तो ये क्या हो गया? सामाजिक विभाजन, यानी काले गोरे, अमीर गरीब, छोटा बड़ा का भेद खत्म करके हम सामाजिक विभाजन को रोक सकते हैं। विभाजन का मतलब बंटवारा, समाज को बंटने से रोक सकते हैं। अगला सवाल, नेक्स्ट और लास्ट सवाल आपका, सांप्रदायिकता क्या है? सांप्रदायिकता क्या है? सवाल में जवाब होता है, सवाल को समझ जाओ कि सांप्रदायिकता का अर्थ क्या होता है। कह रहा है जब समाज में एक धर्म के लोग एक दूसरे को छोटा एवं अपने धर्म को सर्वोच्च समझने लगते हैं, जब किसी समाज में समाज के लोग अपने आप को या एक दूसरे को छोटा बड़ा, अपने धर्म को बड़ा, दूसरे के धर्म को छोटा समझने लगते हैं, तो समाज में धार्मिक आधार पर बिलगाव उत्पन्न हो जाती है। धार्मिक स्तर पर क्या होता है कि युद्ध हो जाता है, लड़ाई हो जाता है। इसी अवधारणा को सांप्रदायिकता कहते हैं। इसी अवधारणा को सांप्रदायिकता, यानी कि वो कहेगा कि हम अमीर हैं। जैसे कहा ना कि एक लड़का कहा कि हमारे दादा को इतना बड़का अस्तबल है जहां घोड़ा को रखते हैं कि छह महीना से घोड़ा दौड़ रहा, अस्तबले खत्म नहीं हुआ। तो ये कहा कि तो हमू के दादा के पास इतना बड़का लग्घा था कि ऐसे आसमान में खोचड़ते हैं तो पानी हो जाता है। तो बोला झूठा, तोरा दादा लग्घा कहाँ रखता है, झूठ बोलता है। तो बोला वही अस्तबल में, जी, जी अस्तबल में तेरे दादा का घोड़ा दौड़ता है। ये क्या कर रहा है? भेदभाव ना बता रहा है दोनों के बीच कि हम बड़े तो वो कर रहा हम बड़े। एक दो बच्चा कहा कि हमारे दादा चांद पर गए थे, तो ये बोले कि हमारा दादा नीचे रहेगा, हमारा दादा सूरज पे गया था। तो बोले झूठा, जाता तो जल ना जाता। तो बोले पगला रात में गया था, रात में सूरज ठंडा जाता है। ये क्या हो रहा है? कंपैरिजन हो रहा है। इसी को हम सांप्रदायिकता कहते हैं। अपने को छोटा दूसरे को बड़ा, बड़ा छोटा करना, ये सांप्रदायिकता है। यह किसी भी लोकतंत्र के लिए खतरनाक है। हम जिस देश में रहते हैं वो क्या हमारा लोकतंत्र रहा है, और लोकतंत्र में ऊंच नीच भेदभाव करना खतरे से खाली नहीं है। आज यहाँ पर आप रहते हो, कोई हिंदू बच्चा आता है, हिंदू के साथ हम दुर्व्यवहार करें तो फिर तो एक आक्रोश ले लेगा ना। तो इसलिए शिक्षा का मतलब होता है समानता, एकता देना। कोई शिक्षित व्यक्ति आपको ये भेदभाव बताता ही नहीं है। जो भेदभाव बताए वो शिक्षित नहीं है। अब रही हमारे पॉलिटिशियन की बात, तो उन लोगों की तो बातें छोड़ दो, महान आदमी है, उन लोगों की बात बिल्कुल अलग हो जाती है। अभी रिसेंट।